एक बार दोबारा देख लेते हैं VCRS में क्या था और VARS में क्या है VCRS में क्या है हम कोई भी एक रेफ्रीजरेंट डिरेक्टली यूज कर रहे थे For example, ammonia है या R11, R12 या R22 कोई भी रेफ्रीजरेंट है उसको हम डिरेक्टली यूज कर रहे थे चार कंपरेंट होते थे continuing करते हैं ठीक है छार्ण हो जाता है हमारा कंदेंसर में कर रहा है उसके बाद रहिसके बाद ध्रीफ बॉट में आता है ठीक हमें किलेु संवर्ण me Yes Slub उसका प्रेक्सर के प्रेशर और तम प्रीचर दो डॉनों की दोनों रिडूस कर दे रखे हैं जैसे for example हमने कुछ भी चीज जो you can say ठंडी करने के लिए वहाँ पर रखे रखेंटर में हमारा पानी हो गया सबजियां हो गई fruits हो गए जो भी चीज का temperature हमें reduce करना है वो हम यहाँ पर रखेंगे तो वहाँ से temperature लेगा heat लेगा heat क्या होगी वह हीट sufficient होती है वह होती है latent heat of vaporization वह होती है latent heat of vaporization वह क्या करती है evaporator के अंदर evaporator के अंदर हमारा जो refrigerant flow कर रहा है उसको vapor की form में convert कर देती है vapor से फिर वापस compressor में जाती है और यह cycle चलती है कहां VCRS में VARS में क्या कर रहे हैं compressor हटा दिया compressor की बजाए हम क्या कर रहे हैं तीन equipment यूज कर रहे हैं कौन-कौन से पहला है absorber दूसरा है pump और तीसरा है generator पहला क्या है absorber दूसरा क्या pump और तीसरा है generator absorber का का काम क्या है absorber यूज क्यों कर रहे हैं हमें पता है कि वैप पर जो होता है वैप पर का जो product है वह वोलीसिंघ वह में बहुत ज्जादा होता है लेखट म McMед values करते हैं तो हमारा क्या है लेखवीड वाटर और ammonia का यहाँ पर already solution होता है absorber के अंदर यहाँ से क्या होता है low pressure ammonia vapor इसके अंदर चला जाता है वो इसके जाद mix होता है mix होने से जब ammonia और water mix होता है तो वो heat liberate करते हैं ठीक है? ammonia और water जब mix होगा तो वो heat liberate करेंगे और heat liberate करने के बाद क्या होगा pump जो है हमारा pump के अंदर क्या होगा pump क्या करेगा इसका pressure बढ़ा देगा pressure बढ़ा देगा pressure बढ़ाने से क्या होगा और pump आपका होगा कि electricity का use होगा electricity का use in pump is very very less as compared to in compressor ठीक है? फिर यहाँ पर कहा आ गया यह generator के अंदर generator के अंदर हमारा high pressure पे ammonia और water का mixture आ गया और जिया ammonia water का mixture आया यह क्या करेगा यहाँ पे जब high pressure पे ammonia water का mixture होगा यह क्या करेगा यहाँ पे हम इसको heat करेंगे heat कैसे करेंगे? heat करने से क्या होगा? temperature बढ़ेगा ना इसका temperature जो है temperature बढ़ाने के लिए हम हम इसको हीट करेंगे और वह temperature बढ़ाने के लिए हम लकडियां भी यूज कर सकते हैं लकडियों को जलागे भी यूज कर सकते हैं solar light का भी यूज कर सकते हैं या कुछ और भी यूज कर सकते हैं ठीक है जी तो यह था जनलेटर के अंदर जनलेटर में क्या होगा जब pressure और temperature होता है analyzer अपने अंदर से ammonia को तो पास होने देता है बट वाटर को वहीं पर रोक लेगा देंस किक्रेंख कर वापस न सबसकर नंदर पस यहां पर हीट लिबरेट हो उरई है तो तो उसको निकालने के लिए हमने cool water भी flow करवा रख है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आगे भी ऐसी इंफर्मेटिव वीडियो मिलती रहें और आप अपनी प्रिपरेशन कॉंटिनू रख सके